हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत बेहतर होंगे। आज आज के हम इस वीडियो में LIC के एक ऐसी पॉलिसी के बारे में बात करेंगे जो पॉलिसी आप जिस भी गोल को सोचकर आप लेंगे वो गोल आपका पूरा होगा ही होगा, वो लक्ष्य आपका पूरा होगा ही होगा, चाहे आप रहे या ना रहे। तो आइए जानते हैं इस पॉलिसी के बारे में। इस पॉलिसी का नाम है jeevan Lakshay, table number nine three three। आइए जानते हैं इस पॉलिसी के बारे में। सबसे पहले ये देख लेते हैं ये पॉलिसी कौन कौन ले सकता है। जिनकी एज 18 साल से 50 साल तक है वो ये पॉलिसी ले सकते हैं। और जो टर्म है इसमें 13 साल से 25 साल का अवेलेबल है। मैक्सिमम मैच्योरिटी एज है 65 ईयर्स। मीन्स फ्रेंड्स, अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति 50 साल का है, वो पॉलिसी लेना चाहता है तो वो मैक्सिमम 15 सालों के लिए पॉलिसी ले सकता है। जो पीपीटी है, प्रीमियम पेइंग टर्म है, वो policy term minus three years. Means कि जैसे मान लीजिए आप जितने भी साल के लिए पॉलिसी लेंगे, जैसे हम पच्चीस साल की पॉलिसी लेते हैं तो माइनस थ्री ईयर्स कर दीजिए, बाईस साल का आपका पीपीटी होगा, यानी कि बाईस साल को प्रीमियम पे करना होगा। जो सम अश्योर्ड है वो मिनिमम एक लाख है और मैक्सिमम में कोई लिमिट नहीं है, it depends on your income. Premium paying mode है वो yearly, half yearly, quarterly, monthly जैसा आप करना चाहें। अवेलेबल जो राइडर्स है इसमें फ्रेंड्स ये ऑप्शनल है, जैसे कि टर्म राइडर है, C I R, critical illness rider, A D and D B riders. इसके लिए आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करना होता है। जो A D and D B जो राइडर है ये आपका मैक्सिमम सिक्सटी फाइव ईयर्स तक कवर करता है आपको। इसके फ्रेंड्स बेनिफिट देखते हैं। जो इसकी सबसे बड़ी जो यूएसपी है वो आपको अब पता चलेगी कि मैं आपसे क्यों कह रहा था कि आप चाहे रहे ना रहे लेकिन आपका लक्ष्य पूरा होगा। फ्रेंड्स ये पॉलिसी जीवन Kanyadan policy के नाम से भी बहुत फेमस है। देखिए मान लीजिए पॉलिसी के टर्म में आपकी डेथ, मतलब पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति ने पच्चीस साल की पॉलिसी ली और दस साल के बाद उसकी डेथ हो गई, तो पंद्रह साल का जो टाइम बचा हुआ है, पंद्रह साल एक तो उसे कोई प्रीमियम नहीं देना, सारे प्रीमियम उसके माफ़ हो जाएंगे। दूसरा सबसे बड़ा जो फ़ायदा है इसमें एनुअल इनकम स्टार्ट हो जाएगी। हर साल, हर जब भी पॉलिसी का जो ईयर होता है, हर साल जितना भी उन्होंने सम अश्योर्ड लिया है उसका टेन परसेंट उन्हें मिलता रहेगा पंद्रह साल तक। तो यानी कि जैसे मान लीजिए पचास लाख, पाँच लाख का सम अश्योर्ड लिया हुआ है तो दस दस प्रतिशत हो गया पचास हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये उनको पंद्रह साल तक मिलता रहेगा। सेकंड, अगर डेथ एक्सीडेंटल है तो डी ए भी बेनिफिट मिल जाएगा, और अगर उन्होंने टर्म राइडर लिया हुआ है तो उसका बेनिफिट मिल जाएगा। आगे के सारे प्रीमियम तो देना ही नहीं है। हाँ, जो सबसे बड़ी जो खासियत इसकी ये रहेगी आपकी बाद में कि मैच्योरिटी पे जो अमाउंट उनके रहते हुए उनको मिलना चाहिए था वो अमाउंट उनके ना रहने पर भी नॉमिनी को उतना ही अमाउंट मिलेगा। जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए कोई बंदा एक गोल सेट कर लेता है यार मुझे इतने साल के बाद इतने रुपए चाहिए लगभग, तो जैसे हम आपको एक रफली एस्टिमेट बताते हैं कि भाई आपको पच्चीस साल के बाद इतना अमाउंट बनेगा लगभग, तो वो इनको मिलना ही मिलना है, चाहे वो रहे या ना रहे। यही इस पॉलिसी की सबसे बड़ी खासियत है। जो सर्वाइवल बेनिफिट है वो basic sum assured plus vested bonus plus F E B if any है। एफ ई बी मतलब फ्रेंड्स फाइनल एडिशन बोनस, ये पंद्रह साल पॉलिसी चलती है तब ये ऐड होता है। और जो surrender value, loan facility, paid up value, ये तो कम से कम अगर पॉलिसी दो साल चली है, दो साल फुल्ली प्रीमियम पेड है, तो ये आप इसमें से तीनों में से कोई भी बेनिफिट ले सकते हैं। इनकम टैक्स बेनिफिट फ्रेंड्स, इसमें जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक एटी सी के अंडर आपको टैक्स रिबेट मिल जाएगी, और जो मैच्योरिटी है वो तो टैक्स फ्री होती है।
एग्जाम्पल हम लेते हैं एक, मान लीजिए किसी व्यक्ति की एज तीस साल है तो उसने टर्म चूज़ किया है पच्चीस साल का, तो जो पीपीटी रहेगा पच्चीस minus three years twenty two years, बाईस साल उसको प्रीमियम पे करना होगा। जो सम अश्योर्ड है वो पाँच लाख का लिया है। डीएबी तो फ्रेंड्स हम नॉर्मली सभी पॉलिसी में लेते ही हैं, जो पाँच लाख है। टर्म मैंने लेकिन इसी में मैंने अलग से टर्म राइडर लिया है क्योंकि इसमें डेथ के ऊपर कुछ वैसे पैसे नहीं मिलते हैं। अगर नॉर्मल डेथ है तो कुछ पैसे नहीं मिलेंगे, बस आपको दस प्रतिशत का आपका जो एनुअल इनकम होती है वो मिलेगी और जो मैच्योरिटी पे जो अमाउंट मिलना होता है वो। तो फ़िलहाल इमीडिएट हेल्प के लिए मैंने इसमें टर्म राइडर को ऐड किया है पाँच लाख रुपए का। तो जो उसका ईयरली प्रीमियम आएगा, अगर हम टर्म राइडर नहीं लेते हैं तो इक्कीस हज़ार आठ सौ बीस रुपये पहले साल, दूसरे साल से इक्कीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये। लेकिन हमने इसमें टर्म राइडर लिया है तो इनका प्रीमियम आएगा तेईस हज़ार चार सौ बाईस रुपये पहले साल, दूसरे साल से बाईस हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये। जो टोटल जो प्रीमियम पे करेंगे, अगर टर्म राइडर ये नहीं लेंगे तो चार लाख सत्तर हज़ार एक सौ सत्तर रुपये पे करेंगे। अगर ये टर्म राइडर लेंगे तो पाँच लाख चार हज़ार छः सौ उनासी रुपये पूरे जो बाईस साल में जो पे करेंगे वही अमाउंट होगा उनका। तो फ्रेंड्स आपने देखा करीबन तीस पैंतीस हज़ार रुपये ही देकर आप ये टर्म राइडर पाँच लाख रुपये का ले सकते हैं। ये एज के ऊपर डिपेंड करता है, जितनी ज़्यादा एज होगी उतना ही ज़्यादा इसका प्रीमियम रहेगा, जितनी कम एज रहेगी प्रीमियम इसका उतना ही कम होगा। जो अप्रोक्सीमेट मैच्योरिटी अमाउंट है वो तेरह लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये है। ये एज़ पर LIC जो डिक्लेयर करती है बोनस उनके अकॉर्डिंग है, थोड़ा ही ऊपर नीचे हो सकता है। जो डेथ बेनिफिट है फ्रेंड्स, हम डेथ बेनिफिट पे आते हैं। देखिए अगर इस केस में डेथ होती है पॉलिसी होल्डर की, मान लीजिए पाँच साल की बात हो जाती है, तो पाँच लाख रुपए तो उन्हें टर्म राइडर के मिल जाएंगे जो हमने टर्म राइडर इसमें हमने लिया हुआ है। प्लस में जो जितने भी आगे जो प्रीमियम हमें देने थे वो प्रीमियम देने नहीं होंगे कोई भी। फिर उसके बाद और प्लस में एनुअल इनकम बेनिफिट, जो कि हर पॉलिसी ईयर पे जब पॉलिसी का साल होता है तो दस प्रतिशत और बेसिक सम अश्योर्ड, इसमें इन्होंने सम अश्योर्ड जैसे पाँच लाख का लिया है तो पचास हज़ार रुपये हर साल मिलता रहेगा पॉलिसी मैच्योर होने तक। और जब मैच्योरिटी आएगी तो जो मैच्योरिटी अमाउंट उनके रहते हुए उनको मिलना चाहिए था तेरह लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ का, वो उन्हें तब भी उनके नॉमिनी को मिलेगा ही मिलेगा। तो फ्रेंड्स अब आपने ये इसमें देख लिया कि अगर पॉलिसी होल्डर रहे या ना रहे, लेकिन उसने जो सोच के जो पॉलिसी ली है तो वो उसका गोल उसका ज़रूर पूरा होगा ही होगा। जैसे मान लीजिए पॉलिसी Kanyadan policy के लेके लोग काफ़ी लेते हैं, जैसे बेटे की शादी के उन्होंने अज्यूम किया कि भाई उनको बारह तेरह लाख रुपए उन्हें पच्चीस साल के बाद मिलने चाहिए, तो वो डेफिनेट उनको मिलेंगे ही मिलेंगे। अमाउंट थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है एज़ पर बोनस, लेकिन उनके रहते हुए जितना मिलना था उनके ना रहने पर भी उतना ही मिलेगा। और अगर वो नहीं है तो दस प्रतिशत जो एनुअल इनकम है वो भी मिलनी, प्रीमियम आपको पे नहीं करना। तो फ्रेंड्स ये भी LIC के सबसे ज़्यादा बिकने वाली पॉलिसी में से एक है। अगर ये पॉलिसी आपकी ज़रूरत में फिट बैठती है तो ये पॉलिसी आपको ज़रूर लेनी चाहिए। मुझे उम्मीद है मैं इस पॉलिसी के बारे में आपको समझा पाया हूँ। आपके फिर भी कुछ क्वेश्चन हो, कुछ क्वेरीज हो या मेरे लिए कुछ सजेशन हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.